ये students, next हम start करेंगे exercise 3.2 3.2 जो है वो even और odd number को relate करती है इसमें देखिए first sum में even और odd number की definition मैं आपको बता चुकी हूँ even number जो 2 के table पर divisible है और odd number जो 2 के table पर नहीं जाते अब आप देखिए exercise 3.2 में first sum है इसका a part मैंने लिया है इसमें आपको show करना था sum of any two odd numbers is an even number उसका question था कि अगर हम two odd numbers ले तो उनका sum क्या होगा हम इसको example से easily समझ सकते हैं कोई भी 2 odd number ले ली जैसे मैंने लिया है 1 और 3, 1 भी odd है 3 भी क्या है odd और उसका plus करने पर क्या आया 4 4 क्या है even number means एक sum संख्या है ऐसे एक और example से चेक कर लिया दो odd number फिर से ले लिया plus करा तो क्या आगया even number इस तरह आप जितनी वे example लेंगे odd numbers की उनको plus करेंगे answer क्या रहेगा even number तो इस question का answer क्या हो गया इस sum of any two odd numbers is an even number जब भी हम दो विशम संख्याओं को plus करते हैं उनका answer एक sum संख्या ही मिलती है इसी sum का b path था कि अगर हम two even numbers को plus करेंगे तो हमारा result क्या मिलेगा ये भी हम पहले example पे चलते हैं मैंने two even numbers ले लिये two or four उनको add करा answer क्या आया six, six is again a even number फिर एक और example ले लिए दो even numbers ले लिए ten और fourteen दोनों को plus किया 24 24 भी क्या है even number तो जब भी हम कोई भी दो even numbers को plus करेंगे उनका answer भी क्या रहेगा even number इसलिए हमारा question का answer क्या रहेगा sum of any two even numbers is an even number दो sum संख्याओं का sum भी हमेशा एक sum संख्या ही आएगा third sum पर आएए third sum में हमने ऐसे निखना था हमें question था कि ऐसे prime numbers लिखिए जिनको repeat उल्टा पल्टा करने पे मतलब digits वही रहें लेकिन हमें prime number ही में थीक है तो एक example उसने दी थी 13 and 31 ठीक है मतलब देखें यहां पर digit कौन से यूज है कौन से अंक यूज है एक और तीन उसको हमने उल्टा कर दिया तो हमारे पास क्या आगया 3 और 1 वो भी क्या है prime number ऐसी और example हमने सोच के लिखनी है 37 इसको उल्टा कर दिया 73 बोथ हाल prime अगला है 79 और इसको उल्टा कर दिया 97 बोथ हाल prime numbers अब हम next sum पे आते है question number 6 देखिए express the following as the sum of 2 odd prime यहां पे आपको numbers दिये थे उन numbers को आपने 2 odd prime number के sum के रूप में express करना है पहला number था 44 अब हमें 44 को ऐसे 2 numbers लेने है कौन से number जो odd भी हो और prime भी है ठीक है उन 2 को plus करने पे हमें 44 चाहिए तो ऐसे 2 number जो odd भी है और prime भी जो विशम है और अभाज्य संख्याएं है ऐसे 2 numbers कौन से हो गए 3 और 41 3 और 41 दोनों odd है और दोनों क्या है प्राइम इनको plus करने पे क्या बन गया 44 next मैंने सीख पाट लिया है 24 अब फिर से हमें 2 numbers चाहिए जो odd भी हो और prime भी हो 5 और 19 बोथ हर prime and बोथ हर odd numbers plus करने पे क्या आया 24 clear next 7 sum है give 3 pair of prime numbers whose difference is 2 अब हमने ऐसे prime number लिखने है ऐसी अभाज्य संख्याय लिखनी है जिनको minus करने पे हमारे पास क्या आता है 2 मिलेगा अब ऐसे number को जिनका difference 2 रहता है हम उनको क्या बोलते है twin primes ऐसे prime numbers जिनको minus करने पे 2 आये 2 आने का मतलब क्या हो गया twin और वो prime number है तो नाम क्या हो गया हिंदी में हम कहते हैं अभाज्य यूगम ठीक है अभाज्य मीज प्राइम यूगम का मतलब 2 तो ऐसे prime numbers जिनको minus करने पे 2 आये हम क्या कहेंगे twin primes ऐसी बहुत सारे numbers हैं हमने 3 लिख लिए 7, 5 prime number है minus करने पे क्या आगया 2 13, 11 बोथ हार prime minus करेंगे तो क्या आगया 2 19 और 17 बोथ हार prime numbers minus करने पे क्या आगया हमारे पास 2 नेक्स 10th sum पे आईए express each of the following number as sum of 3 odd primes अब हमने जो numbers दिये हैं उनको 3 prime odd number के sum के रूप में express करना है जैसे हमने 6 sum में करा था जो given number थे उनको 2 odd prime numbers के में लिखा था अब हमने उसको 2 odd primes में लिखा था अब हमने कितने odd primes में लिखना है 3 odd primes में 21 21 3 odd prime ले लिए 3, 5, odd, 13 plus करने पे देखिए क्या मिल गया 21 ऐसे 61 ऐसे 3 number choose करने है जिनको plus करने पे क्या आए 61 3 number जो odd भी है और prime भी है इनको plus करने पे आप देखिए क्या मिल गया हमे 61 बाकी जो 2 parts हो रहे हैं वो आप खुद करेंगे अब आए 11 sum राइट 5 pair of prime numbers less than 20 whose sum is divisible by 5 पहले question को अच्छे से देखिए हमने 5 pair pair का मतलब pair of prime number का मतलब 2 prime numbers लिखने हैं less than 20 वो prime number जो choose करेंगे वो 20 से कम हो लेकिन उनको जब plus करें तो जो sum आए वो 5 से क्या हो जाए divisible ठीक है ऐसे 2 prime numbers लिखने हैं जो 20 से कम हो और जिनको plus करने में उनका जो sum आए वो 5 पे क्या हो divisible देखिए first part मैंने दो numbers लिए हैं जो prime है 2 plus 3 क्या आगया 5 5 is divisible by 5 next देखो 3 और 7 लिया plus करने पे क्या आगया 10 10 आता है न 5 के table पे next 3rd 2 plus 13 15 divisible by 5 3 plus 17 20 20 is again divisible by 5 7 plus 13 is 20 again divisible by 5 अब ये जितने भी numbers हैं आप देखेंगे ये सभी numbers क्या है prime numbers भी है और 20 से कम है और plus करने पे ऐसे number आए जो 5 के table पे divisible है इसके साथ ही आपकी exercise 3.2 खतम हो गई और बाकी जो sum छोड़े हैं वो आप खुद करें